सरकार ने विभागों से तलब किया खाली पदों का ब्यौरा। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कार्मिक बैठक की समीक्षा के दौरान दिए थे निर्देश। कार्मिक विभाग ने सभी विभागों से रिक्त पदों का ब्यौरा एक तय फॉर्मेट में मांगा है। साथ ही विभागाध्यक्षों से पद रिक्त होने के बावजूद पात्र कर्मचारियों का प्रमोशन न किए जाने की वजह भी पूछी है। यह पत्र सचिव कार्मिक शैलेश बगोली की तरफ से विभागाध्यक्षों को भेजा गया है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने 5 नवंबर को कार्मिक विभाग की समीक्षा बैठक की थी। इसमें इन्होंने विभागों में रिक्त और प्रमोशन के पदों का ब्यौरा उपलब्ध कराने के निर्देश दिए थे। इसी क्रम में अब कार्मिक विभाग ने विभिन्न महकमों को पत्र भेजकर यह जानकारी मांगी है। सरकार रिक्त पदों के आधार पर भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाने के मकसद से यह कवायद कर रही है। विभागीय अफसरों के मुताबिक वैसे तो वर्तमान में विभिन्न विभागों में लगभग तीस हजार पद खाली हैं। प्रमोशन के खाली पदों की संख्या नौ हजार से ज़्यादा है। विभागों से सटीक आंकड़ा लेने के लिए उन्हें यह जानकारी तय फॉर्मेट पर देने को कहा है। विभागाध्यक्षों से संवर्गवार रिक्तियों का ब्यौरा, भर्ती के प्रस्ताव की स्थिति, नियमावली की वजह से रुकी भर्ती, कोर्ट की वजह से लंबित भर्ती और पदोन्नति के लिए पूरी पात्रता भी पूछी गई। विदित है कि इन रिक्तियों में अड़तीस सौ अट्ठाईस, तीन हजार आठ सौ अट्ठाईस पदों पर लोक सेवा आयोग ने भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है। इनमें पुलिस पंद्रह सौ इक्कीस, राजस्व उप निरीक्षक पाँच सौ तिरसठ, लेखाकार छह सौ इकसठ, वन संरक्षक आठ सौ चौरानबे, बंदी रक्षक दो सौ अड़तीस पद शामिल हैं। दिसंबर में कनिष्ठ लिपिक के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू हो सकती है। अब पहले तो दोस्तों कनिष्ठ सहायक के लिए कह रहे थे कि नवंबर में आ जाएगा, 25 नवंबर तक। अब आज देखिए दोस्तों यहाँ पर दिसंबर में कहा गया है। और पेपर भी दोस्तों जो इसका पहले तो 3 मार्च को जो एग्जाम कैलेंडर है उसमें 3 मार्च को बता रखा है, लेकिन दोस्तों कल जो न्यूज आई थी ये देखिए दोस्तों यहाँ पर अगली भर्ती कनिष्ठ सहायक की, और इसमें बताया गया 519 पद तो ठीक है, लेकिन इसकी परीक्षा दोस्तों जो एग्जाम कैलेंडर है उसमें तो 3 मार्च दी हुई है, लेकिन यहाँ पर देखिए जो कल जो न्यूज छपी है जिसकी परीक्षा अगले साल 23 अप्रैल को प्रस्तावित है। तो दोस्तों किसी कारण से दोस्तों ये परीक्षा पीछे भी हो सकती है, क्योंकि दोस्तों कई मेंस भी हैं यूके पीएससी के, तो बीच में कुछ उनका इंटरव्यू भी चलेगा, तो शायद इस वजह से ये परीक्षा बाकी दोस्तों देखने वाली बात होगी, वरना एक ही महीने पीछे हो रही है। तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहें। ऐलान शिक्षा विभाग में 6255 युवाओं की भर्तियां होंगी धामी। सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए सरकार तेईस सौ और अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति करेगी। साथ ही स्कूलों में चतुर्थ श्रेणी के कैडर 3000 पदों को भी आउटसोर्स के जरिए भरा जाएगा, आउटसोर्स से भरा जाएगा। लंबे समय से अटकी 955 बी आरपी सीआरपी की नियुक्ति प्रक्रिया भी अगले महीने से भरना शुरू कर दिया जाएगा, ये कहना है मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का। 2300 गेस्ट टीचर और रखेगी सरकार प्रदेश के स्कूलों में। 3000 चतुर्थ श्रेणी के पदों को आउटसोर्स से भरा जाएगा। तो दोस्तों ये भी भरा जाएगा, इसका भी आप लोग ध्यान रखें, क्योंकि आप जो भी और है अपने आसपास उन्हें जरूर से बताइएगा कि इस तरह से भर्ती होने वाली है। शिक्षा विभाग 6250 पदों पर अस्थायी भर्ती जल्द होगी, मुख्यमंत्री धामी ने अधिकारियों को दिए निर्देश। उत्तराखंड सरकार शिक्षा विभाग में जल्द 6250 पदों पर अस्थायी नियुक्तियां करेगी। अतिथि शिक्षक गेस्ट टीचर के तेईस सौ रिक्त पदों को भरा जाएगा। इसके अलावा आउटसोर्स के माध्यम से सीआरपी बीआरपी के 950 और चतुर्थ श्रेणी के 3000 पदों पर नियुक्ति होंगी। गेस्ट टीचरों ने नई भर्ती का किया विरोध। माध्यमिक अतिथि शिक्षक संगठन ने प्रदेश में गेस्ट टीचरों की तेईस सौ पदों पर भर्ती का विरोध जताया है। संगठन का कहना है कि विभाग में पिछले सात साल से कार्य करने के बावजूद उनके लिए सरकार कोई नीति नहीं बना पाई है। अब नई भर्ती की जा रही है। उन्होंने इसके विरोध में आंदोलन शुरू करने की चेतावनी दी है। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। बंदी रक्षक के दोस्तों फॉर्म आ गए हैं, आप सभी लोग पाँच दिसंबर से पहले तक इसके लिए जरूर से आवेदन कर लीजिएगा। दोस्तों फॉर्म भरे जा रहे हैं तो जल्दी दोस्तों आपको भर लेना है। पाँच दिसंबर का इंतजार आपको नहीं करना है। तो मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।